जय हिंद बच्चों। आज आज मैं आपको लेसन इलेवन बुद्धिमान बालक पढ़ा रही हूँ। बुद्धिमान बालक एक ऐसे बालक की कहानी है जो कि बहुत प्रतिभावान था, जो कि राजा चंद्रगुप्त मौर्य के नाम से प्रसिद्ध हुआ और उनके बचपन का एक प्रसंग है जो ये पाठ में बताया गया है। महान राजनीतिक चाणक्य जो थे, एक दिन वो रास्ते से जा रहे थे। नगर में थोड़ा बाहर जंगल में कुछ बच्चे खेल रहे थे। उनमें से एक बच्चा राजा बना हुआ था और शेष बच्चे उनकी प्रजा बने हुए थे। राजा बना जो बालक था, वो सभी की बातें ध्यान से सुनता और भली प्रकार से किसी को दंड और किसी को पुरस्कार देता था। चाणक्य ने राजा बने बालक के अभिनय को ध्यान से देखा और चाणक्य के मन में कौतूहल हुआ। विनोद भी सूझा। विनोद मतलब मज़ाक, ठीक है? तो विनोद भी सूझा। चाणक्य वे चाणक्य वे थे ही। झट से राजा बने बालक के सामने जाकर प्रार्थना की, महाराज, मुझे दूध पीने के लिए गाय चाहिए। राजा बने बालक ने राजा के समान उदारता का अभिनय करते हुए कहा, सामने घास चढ़ती गायों की ओर संकेत करते हुए कहा, आपको जितनी गायों की आवश्यकता है, इनमें से ले लो। चाणक्य ने हंसकर कहा, राजन, जिसकी ये गायें हैं, यदि वह मुझे मारने लगे तो? बालक ने गर्व से छाती फुलाते हुए कहा, किसमें इतना साहस है जो राजा की आज्ञा का पालन न करे? मैं राजा हूँ, इसलिए मेरी आज्ञा सबको माननी पड़ेगी। चाणक्य ने जब बालक की इतनी बुद्धिमत्ता और साहसी बातें सुनी तो वे उस पर रीझ गए। उन्होंने उससे जिज्ञासा से पूछा, आपका शुभ नाम क्या है बालक? उसी समय बालक की माँ आ गई। चाणक्य को सामने देखकर हाथ जोड़कर बोली, महाराज, मेरा पुत्र बड़ा ही है, इसके अपराधों को क्षमा करें। चाणक्य ने प्रसन्न होकर कहा, माता, यह बालक बड़ा होनहार है। यह एक दिन अवश्य ही मगध का राजा बनेगा। किसी प्रकार आप इसे गुरुकुल में शिक्षा प्राप्ति के लिए भेज दें। बालक की माँ रोने लगी, महाराज, हम लोगों को कष्ट के दिन गुजारने पड़ रहे हैं। इनके पिता राजा के बंदीगृह में कैद हैं। चाणक्य ने ढांढस बंधाते हुए कहा, आप चिंता मत कीजिए, बालक को गुरुकुल अवश्य भेजो। इस कार्य में ईश्वर इसकी सहायता करेगा, अवश्य करेंगे। बालक को आशीर्वाद देकर दूरदर्शी चाणक्य चले गए। अब एक दिन राजा, उस समय क्या होता था कि जो राजा थे वो एक दूसरे के बल, वैभव, बुद्धि आदि की परीक्षा करने के लिए परीक्षा लिया करते थे। इसके लिए वे एक दूसरे के लिए कठिन प्रश्न भी की रचते थे। एक दिन जब माँ अपने पुत्र के साथ राजसभा में पहुँची, उसी समय अवंती राज्य का दूत एक बड़े से पिंजरे में एक शेर लेकर उपस्थित हुआ और दूत ने कहा, महाराज की जय हो। अवंती के महाराज ने संदेश भेजा है कि पिंजरे को खोले बिना खोले बिना ही शेर को निकाल लीजिए और पिंजरा जो का त्यों लौटा दीजिए। अब राजसभा के सभी दरबारी परेशान होकर एक दूसरे को देखने लगे कि पिंजरा खोले बिना शेर को कैसे निकालेंगे। मगध के सम्राट महापद्मनभ महापद्मनंद क्रोध से सबको बारी बारी से देख रहे थे। दरबारियों के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थी। थोड़े समय के लिए राजसभा में सन्नाटा छा गया। है ना, सब लोग सोचने लगे कि अरे पिंजरा खोले बिना शेर को कैसे निकालेंगे? राज्यसभा में उपस्थित माँ और उसके बुद्धिमान पुत्र भी यह दृश्य देख रहे थे। वह बुद्धिमान बालक भला, वह बुद्धिमान बालक भला कहीं चूक, कहाँ चूकने वाला था? राज्यसभा के सन्नाटे को भंग करता हुआ बोला, महाराज, यदि आज्ञा हो तो मैं शेर को पिंजरे से बाहर निकाल सकता हूँ। महाराज हंस पड़े। इतना ही नहीं, राज्यसभा में उपस्थित सभी दरबारी भी हंसने लगे। सब लोग उस बालक की बात सुनकर हंसने लगे कि अरे, ये इतना छोटा सा बालक और इतना बड़ा प्रश्न है कि पिंजरे को खोले बिना शेर को निकालना कैसे हल कर सकता है? वहाँ उपस्थित, राज्यसभा में उपस्थित सभी बड़े बड़े लोगों को इस शेर को बाहर निकालने के लिए कोई युक्ति नहीं सूझ रही थी और यह बालक शेर को बाहर निकालने की बात कर रहा है। जब महाराज को यह ज्ञात हुआ कि बालक राजबंदी मौर्य सेनापति का पुत्र है तो महाराज को गुस्सा आ गया और वो क्रोध से बोले, यदि तू इसे निकाल न सका तो तुझे प्राण दंड मिलेगा। महाराज की बात सुनकर बालक जरा भी विचलित नहीं हुआ। उसने पिंजरे का निरीक्षण किया और पिंजरे के चारों ओर आग लगा दी। आग की गर्मी से मोम का बना शेर जो एकदम वास्तविक लग रहा था, वह पिघलने लगा और इस प्रकार पिंजरा खोले बिना ही शेर पिंजरे से बाहर निकल गया। राज्यसभा में उपस्थित सभी सभासद चकित रह गए। राजा ने आश्चर्य से पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? चंद्रगुप्त। बालक ने दृढ़ता से उत्तर दिया। महापद्मन नंद बालक चंद्रगुप्त की बुद्धिमत्ता से प्रसन्न हो गए। उन्होंने उससे पूछा, तुम इनाम में क्या चाहते हो? बालक ने उत्तर दिया, आप मेरी पढ़ाई की व्यवस्था तक्षशिला विश्वविद्यालय में करा करवा दीजिए। राजा ने उसे तक्षशिला विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए भेज दिया। आगे चलकर यही बालक चंद्र चक्रवर्ती सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के नाम से प्रसिद्ध हुआ।